Hello friends, welcome to Vipra's kitchen lab. आज हम बनाएंगे Orange Juice से हलवा। सबसे पहले जिस बर्तन में आपको हलवा ट्रांसफ़र करना है उसे घी या फिर ऑयल से अच्छे से ग्रीस करिए। आप कांच का बर्तन या फिर स्टील का बर्तन भी ले सकते हो। ये बारीक कटे हुए पिस्ता है, इसे हम इसे स्प्रेड करेंगे। हलवे के ऊपर भी आप स्प्रेड कर सकते हो, लेकिन नीचे डालने से ये अच्छे से सेट हो जाते हैं। इसके ऊपर हम स्प्रेड करेंगे इलायची का पाउडर। इलायची का पाउडर आप हलवे में डाल सकते हो या इस तरह से स्प्रेड करके भी ले सकते हो। इस बर्तन को हम साइड में रखते हैं और अब निकालते हैं संतरे का जूस। हमें करीबन 250 ml संतरे का जूस चाहिए, यानी 1 कप जितना जूस हमें निकालना है। अगर संतरे बड़े साइज़ के हैं तो 3 लीजिए या फिर छोटे साइज़ के हैं तो आपको 4 से 5 संतरे लेने होंगे। संतरे के जूस को आप छन्नी से छान भी सकते हो, लेकिन मैं इस तरह से इसे बीज हटा के निकाल रही हूँ। कप में अगर कोई बीज आता है तो इसे हमें निकाल देना है। अगर बीज रह गया तो हल्का सा कड़वापन आ सकता है, इसलिए हमें बीज हटाकर सिर्फ गर का पोर्शन ही लेना है। 1 कप संतरे का जूस यानी ये 250 ml है। 2/3 कप Corn Flour. अगर आपको Corn Flour नहीं मिलता है तो आप कस्टर्ड पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो। ये वज़न में 50 ग्राम है। हाफ कप पूरा भर के मैंने शक्कर लिया है, ये वज़न से सवा सौ ग्राम है। 1/4 कप पानी, 3 चम्मच घी, इलायची पाउडर, पिस्ता, नींबू का रस, Food color और essence. इसका भी आप उपयोग कर सकते हो, लेकिन मैं ज़्यादातर कलर्स और essence अवॉइड करती हूँ। अगर आप सारी चीज़ें ग्राम्स में नहीं माप सकते हो और आपके पास मेजरिंग कप्स भी नहीं है तो एक कटोरी आपको Orange Juice लेना है। उतनी कटोरी से थोड़ा सा कम Corn Flour लेना है और आधे कटोरी से ज़्यादा शक्कर लेनी है। अगर आपको मीठा ज़्यादा अच्छा लगता हो तो आप 150 ग्राम शक्कर भी ऐड कर सकते हो। सबसे पहले हम Orange Juice में Corn Flour ऐड करेंगे। Corn Flour इजीली घुल जाता है, इसके लम्ब्स अगर बनते भी हैं तो ये जल्दी से टूट जाते हैं। सिर्फ ये पाउडर नीचे ना बैठे, Corn Flour नीचे ना बैठे, उसका आपको ध्यान रखना है।
कॉर्नफ्लावर ऐड करने से जो संतरे का ओरिजिनल कलर था वो काफ़ी लाइट हो गया है। तो इस स्टेज पे आप एसेंस और Food color यूज़ कर सकते हो। हमने अभी तक जितने भी प्रोसेस किए हैं ये आपको सबसे पहले कर लेने हैं। अब शुरू होती है हलवा बनाने की प्रोसेस। एक पैन या फिर कढ़ाई लीजिए, जिसका तलिया मोटा हो वैसा वाला बर्तन हमें लेना है। उसमें ऐड करिए शक्कर और पानी। इसकी चाशनी नहीं बनानी है, पानी अच्छे से उबले और शक्कर पिघले तब तक इसे हमें उबालना है। पानी अच्छे से उबले तब तक एक दो बार हम चम्मच इसमें हिलाएंगे। ये हलवा बनाने में 10 से 15 मिनट ही लगते हैं। बहुत ही आसानी से बनने वाला हलवा है। कॉर्नफ्लावर आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा, लेकिन जहाँ पे बेकिंग का सामान मिलता है वहाँ पे इजीली अवेलेबल होता है। अगर आपको कॉर्नफ्लावर नहीं मिलता है तो कस्टर्ड पाउडर से भी आप इसे बना सकते हो, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। शक्कर अच्छे से घुल गई है। अब इसमें हम ऐड करेंगे नींबू का रस। नींबू के रस के बदले आप साइट्रिक एसिड भी यूज़ कर सकते हो। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जो हमने जूस और कॉर्नफ्लावर का घोल जो बनाया था वो इसमें हम ऐड करेंगे। लेकिन ऐड करने से पहले इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि कॉर्नफ्लावर नीचे बैठ जाता है। गैस की फ्लेम हमें लो करनी है और पूरा हलवा हमें लो फ्लेम पे ही बनाना है। एक हाथ से इसे ऐड करिए और दूसरे हाथ से चम्मच हिलाते जाइएगा, अदरवाइज़ ये नीचे बैठ जाएगा। ये दोनों चीज़ें मिक्स करने के बाद चम्मच हमें कंटिन्यूस चलाना है, रेस्ट नहीं देना है, अदरवाइज़ कॉर्नफ्लोर नीचे बैठ जाएगा। इसे गाढ़ा होने के लिए दो से तीन मिनट लगेंगे। इस तरह से आपको कुछ दिखेगा, ये निशानी है कि ये गाढ़ा होने लगा है। इसे कंटिन्यूस बस हिलाते रहना है। चम्मच को हमें तलिए से थोड़ा घिस के मिक्स करना है ताकि अगर कॉर्नफ्लोर नीचे बैठा है तो वो अच्छे से मिक्स हो। इस स्टेज पे आप Food color और एसेंस भी ऐड कर सकते हो। आप ड्राई फ्रूट्स ऐड करना चाहते हो तो वो भी इस स्टेज पे ऐड कर सकते हो। ये अच्छे से गाढ़ा हुआ है और ये हल्का सा बर्तन को अगर चिपक रहा है तो इसमें एक चम्मच घी ऐड करिए। घी जैसे ही हम ऐड करते हैं इसमें एक अच्छी सी शाइन आती है। हलवा जैसे जैसे घी पीता जाएगा ये बर्तन को छोड़ देगा।
घी को हमें अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, हलवा पूरा हिल रहा है। इसे हमें और दो से तीन मिनट पकाना है। BombayHalwa आता है, अगर आपने वो खाया होगा तो वो थोड़ा सा चुई होता है, हल्का सा रबड़ी जैसा होता है, उस टाइप का चाहिए तो इसे हमें और पाँच से सात मिनट पकाना होगा। यहाँ पे मैंने दूसरा घी का चम्मच ऐड कर दिया है। जितना देर आप इसे पकाते जाओगे, आपको बीच-बीच में एक-एक चम्मच घी इसे पिलाना पड़ेगा। हलवे ने पूरा बर्तन छोड़ दिया है। इसमें तीसरा चम्मच घी मैंने ऐड किया है। मैंने जो मेजरमेंट बताया है उसमें तीन चम्मच घी पिलाना बहुत ही ज़रूरी है। ये हलवा रेडी है बर्तन में ट्रांसफ़र करने के लिए, लेकिन इसको आपको और थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट बनाना हो तो इसे एक से दो मिनट और आप पका सकते हो। और BombayHalwa जैसे आपको चाहिए तो इसे पाँच मिनट और पका लीजिए। ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बर्तन में ट्रांसफ़र करने के लिए। ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट हो गया है। जो बर्तन हमने ग्रीस करके रखा था, जिसमें पिस्ता और इलायची पाउडर डाली थी, उसके ऊपर हम ये हलवा ऐड करेंगे और साथ-साथ में इसका लेवलिंग भी करते जाएंगे। इसे तुरंत ही हमें लेवल करना होता है। अगर आपने इसे बीच में रेस्ट दिया तो लेवल करना मुश्किल हो जाएगा। इसे एक से दो बार आप टैप भी कर सकते हो। ये देखिए, तैयार है Orange Juice का halwa. इसे हमें दो से तीन घंटे के लिए ठंडा करना है। अगर इसे आप जल्दी ठंडा करना चाहते हो तो नीचे एक प्लेट रखिए, उसमें पानी डालिए और ये बर्तन उस पर रखिए, तो हलवा जल्दी से ठंडा होगा। इसे मैंने इस तरह से एक छन्नी से ढक दिया था। दो घंटे के बाद ये अभी भी हल्का सा गर्म है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसे छुरी से साइड से कट करने की ज़रूरत नहीं है, ये आसानी से बर्तन से अलग हो जाता है। ये देखिए, जैसे ही मैंने कांच का बर्तन उल्टा किया, ये अपने आप निकल आया। बहुत ही बढ़िया स्लैब निकला है। इसे आप छुरी से या फिर डो कटर से भी कट कर सकते हो। इसे कट करना बहुत ही आसान होता है। ये पूरा जेली जैसे बनता है। आपको जिस साइज़ का हलवा चाहिए उस हिसाब से इसमें कट्स लगाइए। हलवे को आप कांच के या स्टील के बर्तन में जमाइए। इसे बर्तन से अलग करना बहुत ही आसान होता है, ये अपने आप निकल आता है। इसमें इसे निकालने में कोई दिक्कत नहीं आती है। ये देखिए, पूरा जेली जैसा बना है। ये बहुत ही सस्ते में बनने वाली मिठाई है। खाने के लिए तैयार है Orange Juice का halwa. Thank you.